हे गाइस, देखोगे तो बाजार बहुत ज़्यादा हाई पे ट्रेड कर रहा है, लगभग 15,400 को क्रॉस कर दिया। अगर 15,500 पे आ जाता है तब ये 16,000 की ओर जो है चल पड़ेगा। इससे ये पता चलता है कि बे-, कि अब जो है बाजार में कोई गिरावट नहीं है। पिछले छः महीने का लेवल इसने तोड़ दिया और पिछले अगर मैं आपको बताऊं एक साल के हाई पे ये स्टॉक दौड़ रहा, सॉरी एक साल के हाई में ये बाजार चल रहा है, पिछले पाँच साल के मतलब लाइफ टाइम हाई चल रहा बाजार। देखो मैं आपको बताना चाहता हूँ, इसमें कोई दो राय नहीं है कि बाजार जो ये आपको दिखा रहा है तेजी ये सही है या फिर गलत है, या बिल्कुल सही है, ट्रू है, जो भी आपको बताया जा रहा है बिल्कुल सही है। लोग चाहे जो भी बोले उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन इतना ही याद रखो, बाजार ऊपर जाए या नीचे, अब देखो जब गिरावट देखने को मिलती है तो टेम्पररी गिरावट होती है, याद रखो गिरावट टेम्पररी होती है, लेकिन जब तेज़ी होती है ना तो परमानेंट होती है। लेकिन कुछ ऐसे स्टॉक हैं, अगर आपने अगर आपने उस स्टॉक में पैसा लगा दिया तो समझो आपने शेयर बाजार से दुश्मनी कर ली है और एक तरीके से आपका पैसा डूब ही गया है, अगर आपने ऐसे जगह पैसा लगाया है तो। तो कुछ स्टॉक हैं ऐसे जो डूबने के कगार पे हैं, तो मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा कि शायद आपको दूर रहना ज़्यादा बेटर होगा। जो कंपनी पिछले पाँच साल से नुकसान देते आ रही है और आगे दूर दूर तक कोई रास्ता न दिख रहा हो उसको बिजनेस करने का, क्योंकि जो बिजनेस वो कंपनी कर रही है वो बिल्कुल नहीं चलने वाला, वो बच्चे बच्चे भी आजकल के डेट में कर लेते हैं। तो इस वजह से मुझे लगता है कि आपको एक बार देख लेना चाहिए, कहीं आपने वो स्टॉक, वो शेयर तो आपने नहीं खरीद लिया, नहीं तो अभी भी आप चाहो तो आप बीच में वीडियो छोड़ के जा सकते हैं। तो पहली जो कंपनी है जो पूरी तरीके से डूब गई है, इसमें कोई दो राय नहीं है, जो कि जेपी इंफ्रा है। सही है, इसको खरीदने के लिए बहुत सारे लोग जो है, ये जब आपको पता है ऑप्शन लगाया जाता है, नीलामी जब होता है, बहुत सारे लोग जो है यहाँ पर बिड भी करते हैं। तो वही चीज़ यहाँ पर आपको बताया जा रहा है, बहुत बार जो है ये कंपनी को बिकने के तगार पे आ चुका है, कभी ये खरीद रहा है, कभी वो खरीद रहा है, कभी कोई कुछ लोग ज़्यादा पे करने के लिए तैयार है, वो चीज़। मतलब अगर आप जेपी इंफ्रा को खरीदते हो तो मैं आपको बताना चाहता हूँ रिस्क नहीं, बहुत ही ज़्यादा रिस्क है। और मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि इस कंपनी से एक कदम दूर ही रहें, क्योंकि भाई सुप्रीम कोर्ट ने भी बता दिया कि ये कंपनी जो है पूरी तरीके से इंसॉल्वेंट हो चुकी है, बैंकरप्ट हो चुकी है। तो जब अगर मान लेते हैं कि गवर्नमेंट बोल रही है तो हमें उस बात को फॉलो करना चाहिए। देख सकते हैं जेपी इंफ्रा आपको बताया जा रहा है, देख सकते हैं इंसॉल्वेंसी। तो अगर यहाँ पर बताया जा रहा है तो हमें एक कदम दूर रहना चाहिए, ना कि पेनी स्टॉक समझ के हमें इसको खरीदना चाहिए, क्योंकि पिछले एक सालों में इस कंपनी ने लगभग 158% का रिटर्न दे रखा है। पिछले छः महीने में देखेंगे तो फिर ये स्टॉक काफ़ी भागा था। पिछले एक महीने से ये देखो तो स्टॉक लगभग केवल एक महीने में इसने 50% का रिटर्न दे दिया। अब लोग सोच रहे हैं कि भाई पेनी स्टॉक से खरीद लो खरीद लो, तो मैं आपको बोलूँगा बाकी आपकी मर्ज़ी, आप देख सकते हो भाई जो कंपनी लंबे समय से नहीं चल पाई, अब ये बिकने के तौर पर है, तो मैं आपको बोलूँगा पहले एक बार इस कंपनी का जो है ये लगने दीजिए, जब कोई खरीद लेगा उसके बाद आगे देखा जाएगा क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है करके, इस वजह से। उसके बाद बैंक ऑफ बड़ौदा, देखो ये कंपनी से इसलिए मैं आपको दूर में, दूर रहने के लिए बोलूँगा क्योंकि ये, ये आपको टेम्पररी गेन दे सकता है। टेम्पररी गेन मतलब कि हो सकता है एक महीने में ये स्टॉक आपको हो सकता है थर्टी परसेंट का रिटर्न निकाल के दिखा दे, बहुत अच्छा रहेगा। लेकिन लंबे समय में बैंक ऑफ बड़ौदा भी ज़्यादा अच्छा परफॉर्म नहीं करने वाला। हालांकि मैं मान सकता हूँ ये स्टॉक आपका पैसा डबल कर देगा, लेकिन फिर भी लंबे समय में ये स्टॉक आपका पैसा अच्छा खासा ग्रोथ करके नहीं दे पाएगा। इसका जो है देखिए अपकमिंग इवेंट मतलब क्वार्टर रिजल्ट है और क्वार्टर रिजल्ट यहाँ पर आ चुका है। यहाँ पर आपको बताया जा रहा है, देखोगे लगभग 20 घंटे पहले bank of Baroda posted quarter four loss 1046.5 crore. सही है, तो कंपनी को लॉस हुआ है बैंक ऑफ बड़ौदा को, और कंपनी के ऊपर बैड लोन बहुत ज़्यादा देख सकते हैं, बैड लोन। और बैड लोन अगर बढ़ता है भाई ये सारी चीज़ें तो ये सही नहीं होता, तो इसका जो क्वार्टर रिजल्ट है वो भी सही नहीं है। और दूसरी चीज़ मैं आपको बता दूं, बैंकिंग सेक्टर में प्रॉब्लम क्या है ना, स्कोप ही नहीं है। स्कोप समझ लो, मान लेते हैं कि आपका ये गांव है, सही है, इस गांव में मान लेते हैं कि प-, पाँच ये आते हैं ठेले वाले आपके सामने, अ, सब्जी लेके आते हैं बेचने के लिए, वेजिटेबल, पाँच लोग हैं, केवल पाँच लोग हैं। अगर मान लेते हैं और पचास लोग आ जाते हैं, कितने हो जाएंगे भाई, 55 लोग हो जाएंगे। और कोई, आ, मान लीजिए फिर टोटल 55 लोग हो गए। अब आप बोल रहे हो जो गांव में ये लोग रहते हैं बोलते हैं भाई सभी लोग तो वेजिटेबल ही सेल कर रहे हैं, मैं भी वही काम करूंगा। अब आप खुद ही बताओ हॉनेस्टी के तौर से क्या आपका बिजनेस चलेगा? चलेगा भाई। यहाँ पर 55 लोग हैं सब्जी बेचने वाले। देखो भाई मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो सक्सेसफुल लोग होते हैं ना वो कुछ अलग नहीं करते हैं, समझ रहे हो ना, वो उसी चीज़ को थोड़े से डिफरेंट वे में करते हैं और कुछ भी नहीं होता है। तो इसी तरीके से बैंक का अगर देखोगे तो बहुत सारे इंडिया में इतने सारे बैंक हैं, मैं आपको बता दूं कि पैसा तो है ही नहीं, मतलब इंसानों के पास मैं आपको बता देना चाहता हूँ पैसा है ही नहीं तो कहाँ पर डिपॉजिट करेंगे भाई वो अपना है कि नहीं है। तो दो चार बैंक ही चलते हैं और लंबे समय में पिछले पाँच सालों में भी देखोगे तो देख सकते हैं, और यहाँ पर आपको केवल गिरावट ही गिरावट देखने को मिला। मैं बोल सकता हूँ कि हाँ शॉर्ट टर्म में आपको गेन देखने को मिल सकता है, अगर गो-, अगर आपको शॉर्ट टर्म गेन ही देखना है तो यहाँ पर देख लीजिए ये स्टॉक लगभग थर्टी परसेंट के आसपास या फिफ्टी परसेंट के आसपास ये जंप मारा, देखो यहाँ पर ट्वेंटी थ्री परसेंट के आसपास, यहाँ पर भी ट्वेंटी या थर्टी परसेंट के आसपास गेन मारा होगा, यहाँ से यहाँ पर भी हर जगह आपको शॉर्ट शॉर्ट टर्म में आपको गेन देखने को मिला होगा। लेकिन बैंक जब से आया है भाई, काफ़ी पहले तो एक नॉर्मल प्रॉफिट दिया था, फिर देखो ये बैंकिंग सेक्टर में अगर आप देखो तो कुछ खास रिटर्न भी नहीं मिलता, लगभग हज़ार परसेंट के आसपास रिटर्न देखने को मिला था और अभी वो भी छीन लिया गया है। तो मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि बैंक ऑफ बड़ौदा ख़राब है, मैं ये बोल रहा हूँ क्वार्टर रिजल्ट अच्छा नहीं आया है और मैं नहीं देखना चाहूँगा क्वार्टर रिजल्ट सही से, क्योंकि भाई बैंकिंग सेक्टर है, इस वजह से एक कदम दूर रहना ज़्यादा बेटर होगा मेरे हिसाब से।
Closed down 3.04% on Friday at 17 rupees and 55 paise.
और डी एच एफ एल, बहुत सारे लोगों का ये मानना है, डी-, बहुत सारे लोगों का ये मानना है कि भाई ये सात सौ रुपये का शेयर है, अभी आपको केवल दस बारह रुपये में आपको देखने को मिला, पंद्रह रुपये के आसपास खरीद लेना चाहिए। तो भाई देखो मैं आपको बताना चाहता हूँ, सात सौ रुपये का शेयर अगर कल को एक रुपये में भी हो जाए ना तो नहीं खरीदना चाहिए, या सात सौ रुपये का शेयर कल को सात हज़ार भी हो जाए ना तो खरीद लेना चाहिए। लेकिन इसके पीछे रीज़न सही होना चाहिए भाई। रीज़न ये होना चाहिए कि क्या कंपनी इंप्रूव कर रही है, अप्रिसिएट हो रही है या फिर डिप्रिशिएट हो रही है, ये चीज़ देखो। तो दीवान हाउसिंग ने बहुत बहुत सारे फ्रॉड किए, इतने सारे फ्रॉड किए कि मैं आपको क्या ही बोलूँ, मुझे खुद ही नहीं याद है मैं क्यों देखूँ भाई इतना सारा फ्रॉड दिखने का, मेरे पास और कोई काम नहीं है इस वजह से भाई। ये देखो ये डेली डेली फ्रॉड करने वाले हैं, एक दिन नहीं, एक दिन नहीं, डेली डेली हर बार मिनटों मिनटों फ्रॉड करते रहे। आप बाथरूम में फ्रॉड कर दिया वहाँ तक, समझ रहे हो ना। ये लोग ऐसे हैं कि इनको अगर घर में अगर एक मिनट के लिए आने के लिए इजाज़त दो ना तो घर से मोबाइल, पैसा, टीवी का रिमोट सब लेके भाग जाएंगे। डीएचएफएल वाले ऐसे हैं। तो इसलिए मैं आपको बोलूँगा जिनके प्रमोटर ही चोर हैं, इससे हमें तो मुझे लगता है कि कंपनी से, कंपनी के आसपास घर भी नहीं बनाना चाहिए, इससे दूर दूर तक कोई वास्ता नहीं रखना चाहिए। अब जो है सेबी या हर जगह से देखना चाहते हो, आरबी जो है प्रमोटर्स को बहुत ज़्यादा फोर्स कर रहा है इस कंपनी को पूरी तरीके से क्लीन करने के लिए, खरीदने के लिए। यहाँ पर अडानी भी आया था, लेकिन अभी तक पूरी तरीके से कोई मामला हुआ नहीं है। तो इसलिए मैं आपको बोलूँगा यहाँ पर आपको टेम्पररी गेन देखने को मिल सकता है, जो आपको देखने को मिला, देख सकते हैं। आप टेम्पररी गेन के पीछे ना आ, के पीछे मत चली जाइएगा, नहीं तो हो सकता है कि आपको बड़ा नुकसान देखने को मिल रहा है। इसने बड़े बड़े लोगों को चुना लगाया है, तो आप कौन से बड़े लोग हो भाई, इसलिए मैं बोलना चाहता हूँ। हाँ, पहले कंपनी अच्छी थी, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ अच्छी कंपनी थी, कम, कम से कम सात हज़ार आठ हज़ार परसेंट का रिटर्न दिया था, लेकिन जब से ये गिरना स्टार्ट किया ना तो भाई बहुत बड़ा नुकसान हुआ है, बहुत सारे लोगों का पैसा डूबा है यहाँ पर। और इसके बारे में भी मैंने आपको बता दिया था, कमिंस इंडिया जो लगभग देख सकते हैं आठ सौ रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है, ये लगभग स्टॉक आधा हो जाएगा, वन बाई टू आप देख सकते हो, वन बाई टू में ये डिवाइड हो जाएगा। यहाँ पर देखिए लगभग उसी दिन खबर आया जहाँ पर आपको बताया गया है sell Cummins India, target price आपको बताया गया five hundred thirty five rupees. Motilal Oswal ji ने यहाँ पर इनको जो है बता दिया गया है यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर क्वार्टर रिजल्ट अच्छे नहीं है, जो आपको ये देखने को मिला है, जो नेगेटिव आउटलुक यहाँ पर देखने को मिला सही है, जो कि अनसर्टन है, जिसकी वजह से देखो यहाँ पर टारगेट दिया गया है लगभग फाइव हंड्रेड रुपीज़ का। सोचो ये एट हंड्रेड रुपीज़ के आसपास दौड़ रहा है भाई, मतलब अगर यहाँ से हज़ार रुपये के आसपास जाना चाहिए ना स्टॉक को, बढ़ना चाहिए ना ऊपर, तो भाई ये स्टॉक वापस आ रहा है पाँच सौ रुपये के आसपास। और ये लगभग मार्केट बंद होने से दो दिन पहले बताया गया था। तो मैं आपको बोलूँगा अगर बताया गया है तो मानते हैं कि भाई ये स्टॉक अगर फिफ्टी परसेंट नहीं भी गिरता है, हो सकता है भाई ट्वेंटी परसेंट गिर जाए, है कि नहीं। अगर देखो पिछले पाँच दिनों में जैसे रिजल्ट है धड़ाक से छः परसेंट की गिरावट थी, धड़ाक से छः से सॉरी छः परसेंट मैंने कम बोल दिया, दस परसेंट की गिरावट थी भाई, दस सात परसेंट के आसपास, तो पक्का ये स्टॉक गिर चुका था, साठ से आठ परसेंट के आसपास गिर चुका था स्टॉक। तो मैं आपको बोलूँगा कि बाजार भी हाई में है, आप अच्छे स्टॉक के पीछे जाओ, किसी गलत स्टॉक के पीछे मत जाओ, नहीं तो हो सकता है कि आपको नुकसान हो। बाकी आपकी मर्जी, अगर आपको ये सारे स्टॉक अच्छे लगे तो बाय बाय कर सकते हो, इसमें कोई दो राय नहीं है भाई। मेरे बोलने और ना बोलने से बाजार में कुछ होने वाला नहीं है यहाँ पर। और अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करके ही काम किया करो भाई, और खुद से भी एक बार रिसर्च कर लिया करो। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल ब्रोकिंग में ओपन कर सकते हो। नंबर वन स्टॉक ब्रोकरेज आपको देखने को मिल रहा है। मेरे हिसाब से आपको डीमेट अकाउंट वहाँ ओपन करना चाहिए जहाँ पर आपको सेफ्टी देखने को मिले, जैसे एंजल, जीरोधा, यहाँ पर आप आपका पैसा दोनों सेफ रहता है। एंजल में देखोगे तो N S C, B S C, mutual fund सभी कुछ खरीद सकते हैं, फिर टेंशन ही क्या है भाई। नहीं तो कार्वी ब्रोकरेज में डीमेट अकाउंट ओपन किया तो लास्ट टाइम जैसे भाई आपका पैसा और डीमेट अकाउंट लेके ना भाग जाए, सही है, लास्ट टाइम जैसे लेके भाग गया था। तो यहाँ पर डीमेट अकाउंट फ्री में, डिलीवरी चार्जेस फ्री में, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में जो हर जगह देखने को मिलता है। भाई डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया, वहाँ से जाके अपना आप डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको एक ये बताते हैं, एक वॉच लिस्ट बना के बताते हैं जहाँ पर लोगों को नहीं पता रहता भाई कैसे क्या खरीदते हैं बेचते हैं, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर आपको डेटा और न्यूज़ बता दी जाती है। एक तरीके से हेल्प किया जाता है बेसिक नॉलेज के तौर पर, और कुछ नहीं। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको दिया गया है।